नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Dev gk tricks में। तो दोस्तों, हम लोग यहाँ पर हमेशा की तरह हिंदी का फुल टेस्ट लगाएंगे, जहाँ पर आपके साठ प्रश्न हैं, काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। और जितने आप बच्चे यहाँ पर जुड़ चुके हैं, सभी बच्चे वीडियो को लाइक कर दें, शेयर भी कर दें। और अगर हमारी आवाज़ आ रही है तो ज़रूर हाँ कर दीजिए, ताकि हम लोग टेस्ट को थोड़ा स्पीड में रहेंगे और आप लोगों को बिल्कुल फटाफट आंसर देना है भाई, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पर आप लोगों को तीन नंबर, जैसा कि सभी लोगों को तीन नंबर ये मिल गए हैं उनको, क्योंकि गद्यांश को कैसे पढ़ना है, कैसे कर लगाना है, हम लगभग लगभग सभी वीडियो में आपको बता देते हैं, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर तीन नंबर के बाद ही स्टार्ट करते हैं चौथे नंबर से, जो कि आपके लिए यहाँ पर आ चुका है क्वेश्चन। चलिए चलिए भाई जवाब दीजिए, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन, इससे सिंपल कोई क्वेश्चन ही नहीं हो सकता कि हिंदी में वर्णों की संख्या कितनी होती है। हिंदी में वर्णों की संख्या कितनी होती है? फोर का ऑप्शन राइट। तो वही वर्णों हो या वर्णमाला कह दो, ठीक है, वर्ण या वर्णमाला कह सकते हैं। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पर, बिल्कुल सही है, ए नंबर आपका हो जाएगा बावन होते हैं, ठीक है, बावन होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है, गिरीश में कौन सी संधि है? फाइव का जवाब दीजिए, गिरीश में कौन सी संधि है? तो इसे जब तोड़े बनेंगे, गिरिधन ईश बनेगा। क्या बनेगा? गिरिधन ईश बनेगा, जो कि आपका दीर्घ स्वर संधि है, ठीक है ना, बिल्कुल सही जवाब है। ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर ए हो जाएगा, दीर्घ स्वर संधि है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को आते हैं। क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा गुणवाचक विशेषण है? गुणवाचक विशेषण सिक्स का नंबर बताइए, गुणवाचक। और गुणवाचक देखो लिखा, पहला दिया है, थोड़ा दिया है, पीला दिया है और एक दिया है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा भाई? तो गुण होता है कौन सा? पीला, ठीक है, ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा, जिसका जवाब यहाँ पर सी आ रहा है, बिल्कुल सही जवाब है। पीला जो है वो आपका गुणवाचक विशेषण है। और जिस शब्द से संज्ञा का गुण, दशा, स्वभाव आदि प्रकट होता है उसे हम लोग गुणवाचक विशेषण कहते हैं, ठीक है। तो बिल्कुल सही जवाब है, सी नंबर आपका सही हो जाएगा। अगला है अवन्वय का संधि विच्छेद बताइए, अवन्वय का संधि विच्छेद। और हमने आपको बहुत बार बताया है कि जो कभी भी या वा रा के पहले अगर कोई आधा शब्द होता है वो हमेशा यण संधि होती है। तो इसमें यण संधि तो है, लेकिन टूटेगा किस प्रकार से? तो ये जो टूटेगा सेवन का ऑप्शन राइट हो जाएगा डी, अनुधन अय बनेगा। क्या बनेगा? अनुधन अय बनेगा, जो कि आपका यण संधि है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा पुल्लिंग शब्द है? पुल्लिंग शब्द आपको बताना है, आठ का जवाब दीजिए यहाँ पर। समता, रक्षा, सीमा, कास्ट। कैसी कास्ट? कास्ट कैसा है? तो यहाँ पर वो कास्ट नहीं, कास्ट लकड़ी वाला कास्ट है, ठीक है, ये कोई कास्ट जात बिरादरी वाला नहीं है। तो इस प्रकार से यहाँ पर जो पुल्लिंग शब्द है वो आपका सी हो जाएगा, जिसका जवाब सी आ रहा है बिल्कुल सही है, सी नंबर आपका सही हो जाएगा।
देखो हम लोग स्पीड में रहेंगे। निम्न निम्नलिखित में से किस शब्द की वर्तनी शुद्ध है? यहाँ पर देखिए अहल्या, हमने आपको बताया कि जब भी बोलो अहल्या बोला करो, अहिल्या मत बोला करो, क्योंकि अहिल्या आपने सुना है और अहिल्या ये लगा देंगे आंसर। अहल्या होता है जो कि राइट आंसर आपका ए हो जाएगा, जिसका जवाब ए आ रहा है बिल्कुल वही सही है भाई। काफी बच्चे गलती लगा रहे हैं, ए नंबर आपका हो जाएगा अहल्या होता है, ठीक है। चलिए अगला है कि सामान्यतः जहां वाक्य की गति अंतिम रूप ले ले, विचार के तार एकदम टूट जाएं, वहां किस विराम चिन्ह का प्रयोग करते हैं? चलिए दस का जवाब बिल्कुल दीजिए और बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, वेरी वेरी गुड, बिल्कुल सही जवाब है, ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा। उसे हम पूर्ण विराम कहते हैं, ठीक है। पूर्ण विराम पूरी तरह से रुकना, ठहरना कह सकते हैं, वहां पर आपका अंतिम रूप हो जाता है पूर्ण विराम। चलिए नेक्स्ट, हिंदी व्याकरण में संज्ञा के मुख्यतः कितने भेद हैं? मुख्यतः कितने भेद हैं? ग्यारह का ऑप्शन आपको बताना है यहाँ पर। तो मुख्यतः भेद हो जाएंगे ऑप्शन राइट सी हो जाएगा, जिसका जवाब यहाँ पर सी आ रहा है, बिल्कुल सही जवाब है आपका, पांच होते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से किस शब्द में जातिवाचक संज्ञा है? किस शब्द में जातिवाचक संज्ञा आपको बताना है। बारह का जवाब दीजिए यहाँ पर, सही जवाब दीजिए। तो देखो यहाँ पर आपका वाराणसी, तो भाई वाराणसी तो आपका जात हो नहीं सकती, व्यक्तिवाचक हो जाएगा। जुलाहा जो कि एक कह सकते हैं ये आपकी एक जात होती है ना, तो ऑप्शन राइट आपका जो हो जाएगा वो आपका हो जाएगा जुलाहा, बी नंबर आपका यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट कर आपसे कि निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य अपूर्ण भूतकाल का है? अपूर्ण भूतकाल आपसे पूछा है यहाँ पर, और अपूर्ण भूतकाल मतलब कह सकते हैं कि पूरा भी काम आपका हुआ नहीं है यहाँ पर, है ना। देखो सुरेश गीत गा रहा था, यहाँ पर ऑप्शन राइट आपका जो है वो आपका ए नंबर, सुरेश गीत गा रहा था, इसमें तो अपूर्ण है कि नहीं, अभी जरूरी नहीं कि अभी पूरा गा चुका है, है ना, ठीक है। तो ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे कि निम्नलिखित में से कौन सा स्त्रीलिंग शब्द है? देखो स्त्रीलिंग पुल्लिंग से एक क्वेश्चन आपका जरूर आएगा और दो भी क्वेश्चन आपको मिल चुके हैं और मिलेंगे भी ये दो क्वेश्चन आपके। तो स्त्रीलिंग शब्द आपका कौन है? सभा है। सभा कैसी है, कैसा, ऐसे तो बोलते हैं ना सभा कैसी है, तो सभा कैसी है, तो ऑप्शन राइट आपका ए है, जिसका जवाब ए आ रहा है बिल्कुल सही है, सभा स्त्रीलिंग आपकी है, ठीक है। और जैसे देखो कृपा, लज्जा, क्षमा, हानि, वायु आदि, ये भी आपकी स्त्रीलिंग के अंतर्गत आ जाते हैं। नेक्स्ट कह रहा है लता का बहुवचन बताइए। लता का बहुवचन आपको बताना है यहाँ पर, भाई पंद्रह का जवाब दीजिए, लता का बहुवचन बिल्कुल सही जवाब है, ऑप्शन राइट आपका ये हो जाएगा, लताएं हो जाएगा। क्या हो जाएगा? लताएं हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है वह भूख से बेचैन है, वह भूख से बेचैन है, इस वाक्य में किस कारक का प्रयोग हुआ है? भूख से बेचैन है, सोलह का जवाब दीजिए।
तो यहाँ पर किस कारण से? करण कारक है ना, करण करण कारण, ऑप्शन राइट आपका बी, करण कारक अर्थात कह सकते हैं भूख से बेचैन है, ऑप्शन राइट आपका बी सही हो जाएगा, जिसका जवाब यहाँ पर बी आ रहा है बिल्कुल सही है। नेक्स्ट बताइए, प्रयोग के अनुसार हिंदी में सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? सर्वनाम के कितने भेद होते हैं, आपको जवाब देना है यहाँ पर, फटाफट आंसर दीजिए भाई सभी लोग। तो प्रयोग के अनुसार हिंदी में सर्वनाम जो होते हैं वो आपके छह प्रकार के, बिल्कुल सही जवाब है, ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा, छह प्रकार के होते हैं, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट कर आपसे कि निम्नलिखित में से कौन सा निश्चयवाचक सर्वनाम है? निश्चय, और निश्चय वाले हमने कुछ पॉइंट बताया था कि कुछ ऐसे पॉइंट होते हैं जो निश्चित होते हैं, जैसे यह हमारा घर है, वह तुम्हारी पुस्तक है, तो यह जो शब्द इंगित कर रहा है ये आपका क्या है, बिल्कुल निश्चित है। ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा यह। चलिए नेक्स्ट बताइए कि निम्नलिखित में से किस शब्द की वर्तनी अशुद्ध है? यहाँ पर आपको अशुद्ध वर्तनी छांटना है, उन्नीस में बताना है। दिया है ईर्ष्या, जो कि बिल्कुल सही दिया है। कनिष्ठ भी बिल्कुल सही है, देखो कनिष्ठ मत पढ़ा करिए, कनिष्ठ ही होता है, जो आप पेपर है तो कनिष्ठ होता है, ठीक है। परीक्षा ये भी सही है। भीष्म दिया है, भीष्म क्या सही है? भीष्म ऐसा नहीं होता है, है ना, भीष्म होता है, बड़ा भी होता है। ऑप्शन आपका डी सही हो जाएगा। चलिए अगला है कि थोड़ा पानी में थोड़ा शब्द किस प्रकार का विशेषण है? बताइए भाई थोड़ा, और हमने बताया था कि थोड़ा ज़्यादा कम ज़्यादा जी होते हैं, किसमें होते हैं? ये आपके होते हैं परिमाणवाचक में। परिमाणवाचक में बीस का ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा बी नंबर, तो जिसका जवाब यहाँ पर बी आ रहा है बिल्कुल सही है, परिमाण परिमाण बोधक हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला जवाब दीजिए कि जो संज्ञा, जो धातु संज्ञा या वो विशेषण से बनती है उसे क्या कहते हैं? जो धातु संज्ञा या विशेषण से बनती है उसे क्या कहते हैं? इक्कीस का जवाब दीजिए यहाँ पर। तो क्या बनती है उसे? उसे बोलते हैं नाम धातु। क्या बोलते हैं भाई? नाम धातु। ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा, नाम धातु हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला जवाब दीजिए कि निम्नलिखित में से किस वाक्य में सकर्मक क्रिया का प्रयोग हुआ है? सकर्मक क्रिया का बताना है, और सकर्मक मतलब होता है कि कर्म के साथ वो क्रिया आपकी पूरी होनी चाहिए, है ना। तो सकर्मक हुआ, लजा रही है, लजा रही है क्या मतलब जी? घबराता है, तुम्हारा ही ललचाता है, और विपदा मुझे घबराती है। बताइए बाईस का ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका जो हो जाएगा सकर्मक वो हो जाएगा डी, विपदा मुझे घबराती है, ये आपका हो जाएगा राइट आंसर डी नंबर। चलिए अगला है, आम खाया जाता है वाक्य में कौन सा वाच्य है? हमेशा से पूछा जाने वाला प्रश्न है, आम खाया जाता है, तो आम खाया जाता है भाई, तो क्या खाया जाता है? आम खाया जाता है। तो यहाँ पर जो आम है वो आपका क्या है? यहाँ पर आम क्या है आपका? ये आपका हो जाएगा कर्म, तो हो जाएगा आपका कर्मवाच्य, ठीक है। तो आम क्या हो जाएगा? कर्मवाच्य हो जाएगा। ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर हो जाएगा बी, ठीक है, कर्मवाच्य। नेक्स्ट बताइए, राम खाना, राम खाता होगा, राम खाता होगा वाक्य में वर्तमान काल का कौन सा रूप है? राम खाता होगा। चलिए चौबीस का जवाब दीजिए यहाँ पर।
राम खाता होगा, इसमें आपका संदिग्ध भूतकाल है, बिल्कुल सही जवाब आ रहा है सभी का, संदिग्ध है, संदिग्ध खाता होगा, है ना, ठीक है। देखो भविष्य नहीं है, संदिग्ध है, खाता होगा, जरूरी नहीं खा रहा हो कि नहीं हो। नेक्स्ट बताइए पच्चीस नंबर, अधिकरण कारक का विभक्ति चिन्ह बताइए। अधिकरण कारक पढ़ लीजिए, हमने आपको बहुत बार बताया है अधिकरण कारक। तो 25 का ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर सी हो जाएगा, अधिकरण में मैं पर होता है ना, में मैं पर अधिकरण, ठीक है। चलिए अगला है, सामान्यतः अव्यय के कितने भेद होते हैं? अव्यय के कितने भेद होते हैं, चलिए यहाँ पर बताइए। और अव्यय के जो भेद होते हैं आपके, ये क्वेश्चन एक बार काफ़ी मतलब कह सकते हैं कि इसमें कई बहस हुई थी कि मतलब चार होते हैं या पाँच होते हैं, तो सही जवाब आपका आया था बिल्कुल सही, डी नंबर आपका चार होते हैं, ठीक है। कितने होते हैं? चार होते हैं। और रट लीजिए, हमने बाद में बता भी दिया था क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयादि बोधक, इस प्रकार से चार आपके होते हैं और आयोग ने सही भी किया था। चलिए अगला है, किस समास में पूर्व पद प्रधान होता है? चलिए समास आपसे है, किस समास में पूर्व पद प्रधान होता है? सत्ताईस का जवाब दीजिए। तो आपका पूर्व पद पूछा है, पूर्व मतलब होता है पहले। भाई बहुत लोग गलती करते हैं कि बाद बोल देते हैं, पूर्व मतलब बाद, पूर्व मतलब पहले, अर्थात वो आपका होता है अव्ययी भाव समास। ऑप्शन राइट आपका बी सही हो जाएगा, जिसका जवाब यहाँ पर बी आ रहा है, बिल्कुल सही है। अगला जवाब दीजिए, भरोसे में शब्द का कौन सा रूप है? भरोसे, भरोसे में कौन सा रूप है आपको बताना है, भरोसे। तो भरोसे में जो आपका है वो आपका कौन सा हो जाएगा भाई? अट्ठाईस का जवाब दीजिए। तो 28 का ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा सी, संबंध होता है भरोसे में, क्या होता है? संबंध बोधक, ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? तत्सम नहीं है आपको बताना है। देखो अग्नि, मयूर, फूल और वत्स, वत्स लिखा है, तो कौन सा हो जाएगा? उनतीस का ऑप्शन राइट बिल्कुल सही जवाब है, ऑप्शन राइट आपका सी, जो फूल है ये आपका यहाँ पर तत्सम नहीं है, ठीक है ना, जिसका तत्सम आपका पुष्प होता है, ठीक है। चलिए अगला बताइए कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तद्भव नहीं है? यहाँ पर आपको पूछ लिया है तद्भव नहीं है। तीस का ऑप्शन बताइए भाई। तो तीस का ऑप्शन तद्भव नहीं है, वो आपका देखिए आपका दिया है वचन, वचन ये आपका तद्भव नहीं है, ठीक है, वचन तद्भव आपका नहीं है, वचन ये आपका तत्सम है, इसका होता है बैन, ठीक है, समझ में आ गया। चलिए अगला है, परा उपसर्ग का प्रयोग किस शब्द में नहीं किया गया है? परा उपसर्ग का प्रयोग किस शब्द में नहीं किया गया है? इकतीस का ऑप्शन आपको बताना है भाई। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका इकतीस का हो जाएगा, यहाँ पर जो कि परा, पराभाव, पराक्रम, बिल्कुल सही जवाब आ रहा है सभी का, ए नंबर परिधि हो जाएगा, इसमें आपका परा उपसर्ग नहीं दिया गया है, ठीक है। चलिए मिठास में किस प्रत्यय का प्रयोग किया गया है? मिठास में किस प्रत्यय का प्रयोग किया गया है? बत्तीस का ऑप्शन बताइए भाई। मिठास शब्द में आपका जो हुआ है बिल्कुल सही है, मिठास आस, हमने बोला था कि किसी भी प्रत्यय वाले में तीन बार बोलो मिठास आस, तो क्या मिल गया? बी नंबर आस हो जाएगा, बिल्कुल सही जवाब है, वेरी गुड। नेक्स्ट कह रहा है दरबार किस भाषा का शब्द है? चलिए बताइए दरबार किस भाषा का शब्द है?
और तैंतीस का ऑप्शन राइट आपका जो हो जाएगा कौन सा हो जाएगा? दरबार आपका है फारसी भाषा शब्द। कैसे भैया? फारसी भाषा है, फारसी भाषा के अन्य होते हैं, जैसे आवाज़ हो गया, किशमिश हो गया, खरगोश हो गया, गुलाब हो गया, चरखा हो गया, ज़िंदगी हो गया, दीवार हो गया, ये सभी आपके होते हैं इसमें, ठीक है। तो तैंतीस का ऑप्शन राइट आपका ये हो जाएगा फारसी। नेक्स्ट कह आपसे, जिन शब्दों की व्युत्पत्ति का पता नहीं चलता है उन्हें क्या कहते हैं? चौंतीस का ऑप्शन राइट। तो भाई क्या बोलते हैं उन्हें? उन्हें बोलते हैं देशज शब्द, जिसका जवाब सी आ रहा है बिल्कुल सही है, देशज बोलते हैं। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा विशेषण शब्द है? पैंतीस के जवाब दीजिए। विशेषण शब्द आपको बताना है यहाँ पर। तो पैंतीस का ऑप्शन राइट, ऑप्शन राइट विशेषण, यहाँ पर विशेषण जो आपका है वो आपका यहाँ पर देखिए जो आपका दिया है नागरिक, नागरिक, यहाँ पर आपका पैंतीस का ऑप्शन राइट आपका सी। देखिए नागरिक विशेषण शब्द है, जबकि चरित्र, जहर, गुलाब ये विशेष शब्द हैं, ठीक है, ये विशेष हैं, ये आपका विशेषण है। अगला है लंबोदर में कौन सा समास है? लंबोदर में कौन सा समास है आपको बताना है। लंबोदर में कौन सा समास है? बिल्कुल सही जवाब आ रहा है सभी का, बिल्कुल सही जवाब है, ऑप्शन राइट आपका ये हो जाएगा बहुव्रीहि समास। नेक्स्ट करें आपसे कि निम्नलिखित में से कौन सा संज्ञा पदबंध नहीं है? संज्ञा पदबंध नहीं है, आपको सैंतीस का जवाब देना है। तो सैंतीस का ऑप्शन राइट आपका जो हो जाएगा वो आपका हो जाएगा ऑप्शन राइट डी हो जाएगा, शेर के समान बलवान, ये आपका संज्ञा पद आपका नहीं है। सैंतीस का ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा, ठीक है। अगला है कि निम्नलिखित में से मिश्र वाक्य है। मिश्र वाक्य हमने पहचान बताया था आपको, और मिश्र वाक्य की पहचान बताया था हमने, क्या बताया था? ज्यों त्यों, है ना, ज्यों ज्यों वगैरह भी मिलता है। अड़तीस का ऑप्शन राइट आपका जो हो जाएगा डी हो जाएगा। ज्यों ही घर से निकला त्यों ही वर्षा होने लगी, यहाँ पर त्यों होना चाहिए था बल्कि लगाया नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, फिर भी ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा यहाँ पर डी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया है जो कि आपको मिलान करने के लिए है, वन सिक्स वाला है, है ना। इसको हम स्किप कर देते हैं, ज़्यादा समय लगेगा अभी। हम यहाँ पर ए नंबर आपको बता देते हैं, इसका जवाब आपका ए हो जाएगा, है ना। और नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपका चालीस नंबर है, चालीस नंबर बताइए कि निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य अशुद्ध है, कौन सा वाक्य अशुद्ध है। यहाँ पर चारों ऑप्शन देख लीजिए भाई। तो यहाँ पर श्री कृष्ण के अनेक नाम हैं, तो भाई चालीस में ये तो सही है, अनेकों नाम हमेशा देखा करते थे, बल्कि सही है। इस समय आपकी आयु चालीस वर्ष की है, गलती आपकी जो है वो आपकी सी नंबर है। इस समय आपकी आयु चालीस वर्ष की है, वाक्य में अशुद्धि है। तो भाई यहाँ पर कह सकते हैं कि यहाँ पर आपकी जो होनी चाहिए उसके स्थान पर आपके अवस्था शब्द का प्रयोग होना चाहिए। क्या होना चाहिए? अवस्था होना चाहिए। इस प्रकार से ये गलती इसमें थी, ठीक है। पुरंदर किसका पर्यायवाची शब्द है? पुरंदर किसका पर्यायवाची है? इकतालीस का जवाब दीजिए।
तो इकतालीस का ऑप्शन राइट, पुरंदर आपका होता है इंद्र का पर्यायवाची होता है ना, बिल्कुल सही है। बी नंबर आपका हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा इंद्र का पर्यायवाची होता है। इंद्र के अन्य पर्यायवाची होते हैं, सुरपति होता है, मधवा होता है, वासव होता है, महेंद्र भी होता है, देवराज भी होता है। ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा गो शब्द का अर्थ नहीं है? गो शब्द का अर्थ नहीं है। बयालीस का जवाब दीजिए, गो शब्द का अर्थ। तो देखो गो शब्द का अर्थ में बाण, आंख, वज्र, गाय, स्वर्ग, पृथ्वी, सरस्वती, सूर्य, बैल आदि। इसका अर्थ जो आपका हो जाएगा चतुर नहीं हो जाएगा। ऑप्शन राइट आपका जो हो जाएगा वो आपका डी, गो का अर्थ आपका चतुर नहीं होता है। ठीक है, चलिए अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा विलोम शब्द युग्म सही नहीं है? विलोम शब्द युग्म सही नहीं है, चलिए आपको बताना है यहाँ पर। चलिए बताइए कौन सा युग्म नहीं है। तैतालीस का ऑप्शन राइट। तो देखो यहाँ पर अल्पज्ञ, बहुज्ञ, अस्त, उदय, आय, व्यय, उद्यम का निरुद्धम दिया है यहाँ पर, डी वाला। देखो ये थोड़ी सी गलती है आपकी, ठीक है। उद्यमी का विलोम निरुद्धम होता है, जबकि उद्यम लिखा है इसमें, उद्यमी का निरुद्धम होता है, इस प्रकार से ये गलत है आपका। नेक्स्ट करें आपसे, जो सब कुछ जानता है वाक्यांश के लिए सार्थक शब्द बताइए। जो सब कुछ जानता है वाक्यांश के लिए सार्थक शब्द, चवालीस का ऑप्शन राइट, बिल्कुल सही जवाब है, सर्वज्ञ बोलते हैं उसे, ठीक है, बिल्कुल सही है, ए नंबर आपका सही हो जाएगा। अंधे की लकड़ी मुहावरे का अर्थ बताइए। अंधे की लकड़ी मुहावरे का अर्थ आपको बताना है, सही जवाब क्या हो जाएगा? क्या हो जाएगा? एकमात्र सहारा, बिल्कुल सही है, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, एकमात्र सहारा हो जाएगा, ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि करुण रस का स्थायी भाव क्या होगा? करुण रस का स्थायी भाव क्या होगा? तो भाई करुण रस का स्थायी भाव बिल्कुल सही जवाब आ रहा है, सभी का जवाब आ रहा है, शोक होता है। क्या होता है भाई? शोक होता है, ठीक है, शोक होता है। अच्छा, तो यहाँ पर अगर देखा जाए श्रृंगार रस का, तो श्रृंगार रस का होता है रति, हास्य रस का होता है हास, और रौद्र रस का होता है क्रोध होता है, ठीक है। चलिए अगला है कि निम्नलिखित में से कौन शब्द अलंकार का भेद नहीं है? शब्द अलंकार का भेद नहीं है, आपको यहाँ पर बताना है। तो देखो यहाँ पर डी नंबर आपका है उपमा अलंकार, ठीक है, कौन सा आपका? उपमा अलंकार। तो उपमा अलंकार जो आपका है ये शब्द अलंकार नहीं है बल्कि अर्थालंकार का भेद है, ठीक है। देखो उसमें जो होती है अनुप्रास अलंकार, यमक अलंकार, श्लेष अलंकार, वक्रोक्ति होता है, पुनरुक्ति होती है आदि होते हैं जो शब्द में होते हैं। चलिए अगला है कि भिन्नार्थक शब्द का चयन कीजिए, अड़तालीस जवाब दीजिए। भिन्नार्थक शब्द का चयन करना है अड़तालीस का यहाँ पर। तो यहाँ पर पावक है, अनिल है, अनल है, कृष्ण है अड़तालीस में। तो बी नंबर आपका सही हो जाएगा यहाँ पर जो आपका अनिल है, ठीक है। अनिल शब्द भिन्नार्थक है, अनिल शब्द का अर्थ होता है वायु, है ना। और अदर जो आपके हैं पावक, अनल, कृषाण, इन तीनों शब्दों को अर्थ में अग्नि होता है। समझ में आ गया होगा, बी नंबर आपका सही हो जाएगा।
अगला है, खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य कौन सा है? बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है और हमेशा से पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य कौन सा है? उनचास का ऑप्शन राइट, बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा यहाँ पर प्री प्रवास हो जाएगा। याद रखिए, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध द्वारा रचित प्री प्रवास को खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य माना जाता है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कि हिंदी में किन ध्वनियों को अयोग्यवाह कहते हैं? हिंदी में किन ध्वनियों को अयोग्यवाह कहते हैं? पचास का बताइए जवाब। तो हिंदी में जो अयोग्यवाह ध्वनियाँ होती हैं वो होती हैं आपकी अनुस्वार और विसर्ग। ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, अनुस्वार और आपका जो आपका विसर्ग दिया है ये बी नंबर आपका हो जाएगा, ठीक है ना। आप ऐसे अंक होते हैं और आपका ऐसे, ठीक है। चलिए अगला है कि निम्नलिखित में से किस शब्द में अव्ययी भाव समास नहीं है? अव्ययी भाव समास नहीं है आपको यहाँ पर बताना है। भरपेट में तो है भी, बाखूबी में आपका दिया है, इसमें भी आपकी कह सकते हैं, ठीक है। और ग्रहगत, ग्रह को आगत, अर्थात ये तत्पुरुष समास है। ऑप्शन आपका सी, जिसका जवाब सी आ रहा है वो याद रखिए सी वाला आपका हो जाएगा, ये आपका अव्यय नहीं, ये आपका तत्पुरुष समास है, ठीक है। चलिए अगला है, कह रहा है यहाँ पर कि निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य की पहचान कीजिए। यहाँ पर आपसे शुद्ध वाक्य पूछा है, ठीक है, और शुद्ध वाक्य पूछा है तो यहाँ पर देखना पड़ेगा। पहले कह रहा है यह केवल संकेत मात्र, देखो केवल लगा है और मात्र लगा है, कभी भी ऐसा नहीं होना चाहिए, केवल नहीं लगा होना चाहिए यहाँ पर। तो इस प्रकार से एक पॉइंट तो ये गलती निकल गया। यह कविता अनेक भाव प्रकट करती है, ये तो आपका बिल्कुल सही है, देखो ठीक है, ठीक है। इन दोनों में केवल, इन दोनों में यही अंतर है, अगर केवल ना लगाया जाए तो भी आपका सही हो जाए, तो इस प्रकार केवल नहीं लगाना चाहिए था। फोर्थ नंबर आपका जो दिया है यहाँ पर कि हम तो अवश्य जाएंगे ही अगर ना लगाया जाए तो भी सही हो जाएगा। तो इस प्रकार से कहीं ना कहीं कुछ पॉइंट आपकी गलतियां थी, इसका आंसर आपका बी सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट बताइए, हेरंब निम्नलिखित में से किसका पर्यायवाची है? काफ़ी अच्छा है हेरंब, तो तिरपन का ऑप्शन राइट, हेरंब होता है आपके गणेश जी का, ठीक है, किसका होता है? गणेश जी का। और आपसे बोला है कि पर्यायवाची आप लोग पढ़ लीजिए, गलतियां यहीं से हो सकती हैं। तो लंबोदर, एकदंत, विनायक, विघ्नराज, गणपति आदि आपके होते हैं, ठीक है, डी नंबर आपका सही हो जाएगा। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा अनेकार्थी शब्द नहीं है? अनेकार्थी शब्द नहीं है, चौवन का जवाब दीजिए यहाँ पर। तो भाई चौवन का जवाब आपको यहाँ पर पूछा है कौन सा अनेकार्थी शब्द नहीं है, तो राइट आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पर डी नंबर, राजा, ठीक है, राजा। चौवन का ऑप्शन आपका डी हो जाएगा, राजा अनेकार्थी शब्द नहीं है। देखो सुधा है, सुधा में अमृत होता है, पानी होता है, मधु का शहद भी होता है, शराब भी होता है, बल का जैसे सेना हो गया, शक्ति हो गया आदि हो सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट कर आपसे सृष्टि शब्द का विलोम बताइए। सृष्टि शब्द का विलोम आपको बताना है, तो आपका पचपन का ऑप्शन बताइए क्या हो जाएगा। सृष्टि का विलोम आपका प्रलय होता है, बिल्कुल सही जवाब आ रहा है सभी का, ये नंबर आपका हो जाएगा प्रलय हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला है कि वृद्धि शब्द के उपयुक्त विलोम का चयन कीजिए। वृद्धि शब्द के उपयुक्त विलोम का चयन करना है छप्पन में, तो वृद्धि का उपयुक्त जो विलोम हो जाएगा, वृद्धि हो रही तो ह्रास ह्रास हो जाएगा, है ना? तो ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा ह्रास, जिसका जवाब यहाँ पर बी आ रहा है बिल्कुल सही है, ह्रास हो जाएगा, ह्रास, ठीक है ना? और ह्रस्व का विलोम आपका दीर्घ होता है, स्थूल का विलोम सूक्ष्म होता है। चलिए सत्तावन का जवाब दीजिए कि जिसकी कामना की जा सके वाक्यांश के लिए एक शब्द बताना है। सत्तावन का ऑप्शन राइट आपका हो, जिसकी कामना की जा सके उसे क्या कहेंगे? सत्तावन का ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा यहाँ पर ए नंबर हो जाएगा, जिसका जवाब आपका ए आ रहा है, बिल्कुल सही जवाब है कामनीय, ठीक है, क्या हो जाएगा? कमनीय, कामनीय होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट कर आपसे अट्ठावन नंबर कि निम्नलिखित में से अशुद्ध वाक्य का चयन कीजिए, अशुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। यहाँ पर कह रहा है अट्ठावन वाले में देखिए क्या दिक्कत आपको है, मेरे लिए बर्फ और आग लाओ, मुझसे यह काम संभव नहीं, शास्त्री जी की मृत्यु में हमें बड़ा खेद हुआ। अट्ठावन का ऑप्शन आपका मिल गया सी। देखो यहाँ पर कह सकते हैं खेद के स्थान पर दुख का प्रयोग करना चाहिए, ठीक है, ठीक है ना, खेद नहीं, यहाँ पर दुख होना चाहिए। तो इस प्रकार से सी गलती थी आपकी। चलिए अगला है कि बड़वा नल शब्द के लिए एक उपयुक्त शब्द बताइए। बहुत आप बार आपको बताया बड़वा नल, है ना, बड़वा नल क्या होता है? तो बड़वा नल होता है जो ऑप्शन आपका सी है, समुद्र में लगने वाली आग को बड़वाग्नि बोलते हैं, ठीक है ना, क्या बोलते हैं आपके 59 का ऑप्शन आपका सी, जो आपका समुद्र में लगती है उसे बड़वाग्नि बोलते हैं, पेट में जो लगती है उसे जठराग्नि बोलते हैं, और जंगल में जो लगती है उसे दावाग्नि बोलते हैं, ठीक है ना। और भाई इसका नहीं, घर में लगने वाली आग को कुछ नहीं बोलते, ठीक है ना, वो तो कला बोलते हैं। चलिए साठ का जवाब दीजिए। साठ आपसे कह रहा है रक्त लोचन निम्नलिखित में से किसका पर्यायवाची है? रक्त लोचन निम्नलिखित में से किसका पर्यायवाची है? साठ का जवाब दीजिए भाई, सभी लोग बता दीजिए। लास्ट क्वेश्चन आपका है, तो रक्त लोचन होता है आपके कबूतर का पर्यायवाची, याद रखिए, गलती कर सकते हैं आप सब लोग, है ना, पर्यायवाची पढ़ लीजिएगा। तो ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर बी हो जाएगा, कबूतर का ये पर्यायवाची है आपका, ठीक है। और इनके अन्य पर्यायवाची होते हैं, कपोत होता है, परावत होता है, कलरव होता है आदि भी होता है, ठीक है ना। इस प्रकार से आपने यहाँ पर टेस्ट पेपर लगाया, काफ़ी अच्छा आपका रिस्पॉन्स रहा है और काफ़ी अच्छे सभी के जवाब आ रहे थे फटाफट। ऐसी तैयारी आपकी सभी होनी चाहिए। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।